नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी राजपाल चौधरी स्वागत करता हूं सभी नौजवान और विद्वान साथियों का Study Exam Academy में। सभी साथी जुड़ जाएं। साथियों, पशु परिचर भर्ती को लेकर लगातार अपनी क्लासेस चल रही है और आप सभी आनंद उठा रहे हैं। साथियों, पशु परिचर भर्ती को लेकर आज हम क्लास लेंगे राजस्थान जीके की स्पेशल, तो आप सभी साथी जुड़ें। एक मैं को मॉडल पेपर करेंगे और आप अपना स्कोर देखना कि आपका क्या स्कोर रहता है। पहला सवाल है कि गोडावण को राजस्थान का राजकीय पक्षी किस वर्ष घोषित किया गया? पहला सवाल आपके सामने आ चुका है। यदि आपको रेगुलर क्लास चाहिए तो सुबह ग्यारह बजे और शाम को आठ बजे रेगुलर अपनी क्लास चलती है। Study Exam Academy का आप telegram group और WhatsApp Group ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको लिंक भी इसका मिल जाएगा क्लास का। वैसे आप सब्सक्राइब कर ले ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। गोडावण का राजस गोडावण को राजस्थान का राजकीय पक्षी किस वर्ष घोषित किया गया? बिल्कुल देखो बेसिक सवाल है। और ये देखो पशु परिचर का जो एग्जाम है ये टेंथ लेवल का है, दसवीं लेवल का है, और सवाल भी टेंथ लेवल के ही आपको पूछे जाएंगे। ऐसे नहीं कि बहुत हाई फाई सवाल आरएस लेवल के पूछे जाएंगे, तो उस भ्रम में आप कभी भी मत रहना, ठीक ठाक तैयारी कर लेना है ना। ज्यादा गहराई में चले जाओगे तो फिर डूब जाओगे, कोई मतलब नहीं है। क्योंकि जो लोग ज्यादा गहराई में तैयारी करते हैं और उनके सामने इजी पेपर आ जाता है ना, तो उनकी हवा निकल जाती है, नहीं कर पाते वो है। बिल्कुल इजी इजी सवाल भी गलत करके आते हैं। सेकंड सवाल है कि राजस्थान की मुकुंदरा पहाड़ियां हिस्सा है, मुकुंदरा हिल्स, मुकुंदरा की पहाड़ियां अरावली की पहाड़ियों का, विंध्यन की पहाड़ियों का, सतपुड़ा की पहाड़ियों का या मैदानों का? मुकुंदरा पहाड़ियां किसका हिस्सा है? मुकुंदरा की पहाड़ियां किन जिलों में पाई जाती है बताओ देखे। कोटा, बूंदी, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, कहां पर पाई जाती है मुकुंदरा की पहाड़ियां? कोटा, बूंदी, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, इन जिलों में ये पहाड़ियां देखने को मिलती है। यह हिस्सा है साथियों विंध्यन की पहाड़ियों का। तो जो साथी भी उत्तर दे रहे हैं उन सब का क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? झूमिंग खेती, वालरा, कुमारी या चेना? स्थानांतरित खेती का मतलब क्या है? देखो आदिवासी लोग क्या करते हैं, <clears throat> जंगलों को जलाकर वहां पर जो पेड़ पौधे वगैरह होते हैं उनको जलाकर वहां पर खेती करते हैं। तो स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? झूमिंग खेती का कहा जाता है। क्या कहा जाता है? झूमिंग खेती से कहा जाता है। हाँ, जंगलों को झाड़ वनस्पति को जलाकर ये खेती की जाती है।
अगला सवाल आपके सामने है कि चांदमारी ताम्र परियोजना राजस्थान के किस जिले में कार्यरत है? चांदमारी ताम्र परियोजना दौसा, झुंझुनू, चित्तौड़गढ़ या पाली? कमेंट करो देखे जिसको भी उत्तर आ रहा है। सभी साथी जो लाइव जुड़ चुके हैं एक बार क्लास को लाइक जरूर कर दें। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? झुंझुनू। जो साथी भी उत्तर दे रहे हैं झुंझुनू, उन सभी का यहाँ पर करेक्ट आंसर आ चुका है। अगला सवाल है कि नवंबर 2022 तक राजस्थान की कुल स्थापित ऊर्जा क्षमता है। नवंबर 2022 तक राजस्थान की कुल ऊर्जा क्षमता कितनी है? कितनी है भाई? तैतीस हजार आठ सौ, सॉरी, तैतीस हजार चार सौ सत्यासी मेगावाट। कितनी है? तैतीस हजार चार सौ सत्यासी मेगावाट है। बी उत्तर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि राजस्थान में कितने रेलवे मंडल स्थित है? राजस्थान में रेलवे जोन कितने हैं? तीन, चार, पांच या सात? ये तो बिल्कुल देखो बेसिक सवाल है। कितने रेलवे मंडल जोन है? जयपुर हो गया, जोधपुर हो गया, दो तो यही हो गया, एक अजमेर है। देखो कौन कौन से राज्य है राजस्थान में, याद भी रख लेना एक बार, मैं बता देता हूं आपको। जयपुर हो गया, दूसरा हो गया जोधपुर, जयपुर और जोधपुर दो तो ये हो गए। नंबर तीन हो गया बीकानेर, बीकानेर। नंबर चार पर हो गया आपका अजमेर, और नंबर पांचवा जोन हो गया कोटा। कौन सा हो गया? कोटा। तो ये पांच आपके रेलवे जोन है, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, अजमेर और कोटा। नागौर का सुहालक क्षेत्र देश भर में किसके लिए प्रसिद्ध है? बैलों के लिए, ऊंटों के लिए, गायों के लिए या भैंसों के लिए? नागौर का सुहालक क्षेत्र, देखो नागौर में यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? नागौरी बैल पाए जाते हैं, बोझा ढोने के काम आते हैं, तो ये बैलों के लिए है। ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि सामान्य तौर पर राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को कितने भागों में बांटा गया है? तीन, चार, पांच या सात? राजस्थान के जलवायु प्रदेशों को कितने भागों में बांटा गया है? बिल्कुल पांच भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में। अगला है कि संविधान के अनुच्छेद 342 के अनुसार राजस्थान में वर्तमान में कुल कितनी जनजातियां अधिसूचित है? अनुच्छेद 342 के तहत राजस्थान में कितनी अनुसूचित जनजातियां हैं? 10, 12, 14 या 16? तो कितनी है साथियों? 12 अनुसूचित जनजातियां हैं। बी उत्तर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा।
और छूट भी मिलती है आपको। निम्न में से किस झील को टापू टापू की उपस्थिति के कारण ढेबर झील भी कहा जाता है? राजस्थान की कौन सी झील को ढेबर झील कहा जाता है? जयसमंद, राजसमंद, पिछोला या उदय सागर? बताओ देखें, ढेबर झील किस झील को कहा जाता है? जल्दी से कमेंट करो देखें भाई। देखो लाइव क्लास का कुछ विद्यार्थी बोल रहे हैं कि सर लाइव क्लास नहीं होती, तो लाइव का थोड़ा नेटवर्क का यहाँ इशू है, लेकिन कोशिश हमारी है आठ तारीख को ही, आज देखो कितनी हो गई, सत्रह हो गई, लगभग दस दिन हो गए, तो ये दो चार दिन और इंतजार कर लो, आपके लाइव क्लासें भी चलने लग जाएगी फिर, है ना, समस्या है वो दूर हो जाएगी। जयसमंद झील कौन सी झील है? जयसमंद झील को ढेबर झील भी कहा जाता है। राजस्थान में जंतुओं के संदर्भ में सत्य युगम का चयन कीजिए। जंतुआलय, देखो एक तरफ जंतुआलय दे रखा है, दूसरी तरफ उनका स्थापना का वर्ष दे रखा है कि स्थापना कब हुई थी। जयपुर की अठारह सौ बहत्तर, सत्य युगम बताना है। उदयपुर अठारह सौ चौहत्तर, बीकानेर उन्नीस सौ बाईस, तो बीकानेर उन्नीस सौ बाईस में हुई थी, तो सी उत्तर अपना क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। राजस्थान की नवीनतम वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार राज्य में कुल वनों और वर्षों से वनों और वर्षों से आच्छादित क्षेत्रफल है। राज्य में कुल वनों और वृक्षों से, ये वर्षों नहीं है, वनों और वृक्ष है, वृक्ष है ना, पेड़, पेड़ों से आच्छादित वन क्षेत्रफल कितना है राजस्थान में कुल कितना है? अट्ठाईस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, अट्ठाईस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। कौन सी मृदा को उसर रह अल्काइन आदि के रूप में जाना जाता है? भूरी, लाल, लवणीय या जलोढ़ मिट्टी? कौन सी मिट्टी को उसर रह अल्काइन आदि के रूप में जाना जाता है? तो ये आपकी है लवणीय मिट्टी। कौन सी मिट्टी को जाना जाता है भाई? लवणीय मिट्टी को। राजस्थान में फव्वारा सिंचाई प्रणाली वाली नर्मदा नहर परियोजना किन जिलों से संबंधित है? बाड़मेर, जालोर, बाड़मेर, जैसलमेर, कोटा, बारा, चूरू, नागौर। फव्वारा सिंचाई प्रणाली वाली जो नर्मदा नहर परियोजना है ये किन जिलों से संबंधित है भाई? नर्मदा नहर परियोजना किन जिलों से संबंधित है? बाड़मेर और जालोर। बिल्कुल जो साथी ए आंसर दे रहे हैं बाड़मेर, जालोर, उन सभी का राइट आंसर आ चुका है। राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार एवं निर्वासित होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी?
राजस्थान की पहली महिला कौन थी? हाँ, आजादी के दौरान गिरफ्तार होने वाली पहली महिला रतन शास्त्री, अंजना देवी चौधरी, श्रीमती नगेंद्र बाला, रमा पांडे। तो श्रीमती अंजना देवी चौधरी थी भाई। कौन थी? अंजना देवी चौधरी। चौधरी साहब आप भी आंसर अपना राइट हो जाएगा। निम्न में से किस सभ्यता स्थल से चार वर्ष पुराना कंकाल मिला है जिसको भारत में कुष्ठ रोग का सबसे पुराना प्रमाण माना जाता है? गणेश्वर, नलियासर, बालाथल या गिलुंड? कौन सी सभ्यता स्थल से चार साल पुराना कंकाल मिला है? चार हजार साल पुराना, चार हजार साल है भाई, ध्यान रख लेना। कितना वर्ष पुराना? चार हजार वर्ष पुराना। कुष्ठ रोग का सबसे बड़ा प्रमाण कहां मिला है? ऐसे सवाल देखो पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में ना। बालाथल कहां मिला है? बालाथल उदयपुर। तो सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। निम्न में से किस महाराज के दरबार में, ये देखो बहुत ही शानदार सवाल है और आ भी चुका है, देखो कई बार कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। किस महाराज के दरबार में बाईस कवि रहते थे, बाईस ज्योतिष भी रहते थे, बाईस संगीतज्ञ और बाईस विषय विशेषज्ञ के रूप में गंधर्व बाईस ही विद्यमान रहती थी, गंधर्व बाईस ही रहती थी। यानी हर अरे हर सब्जेक्ट के बाईस बाईस विद्वान रहते थे। देखो कितना बड़ा दरबार हुआ करता था, है? महाराजा मान सिंह का, जय सिंह का, भगवंत सिंह का या प्रताप सिंह का। तो ये जयपुर के शासक थे सवाई प्रताप सिंह, इनके दरबार में रहते थे। डी आंसर अपना राइट हो जाएगा। चोमू किस जिले में स्थित है? उदयपुर, जयपुर ग्रामीण, कोटा या बारा? तो साथियों ये चोमू है, ये जयपुर ग्रामीण के अंतर्गत आता है। बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। मारवाड़ में सामंतों की चार श्रेणियों में जो शामिल नहीं थी, उमराव, गनायत, सरदार या राजवी। मारवाड़ में सामंतों की जो चार श्रेणियां हैं इनमें कौन सी शामिल नहीं है? उमराव नहीं है। कौन सी नहीं है भाई? उमराव। ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे बनाया गया? कल हम पढ़ चुके हैं मत्स्य संघ के बारे में। धौलपुर, करौली शासक, अलवर या भरतपुर के शासक को। मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो ये धौलपुर के शासक को बनाया गया। मत्स्य संघ में चार रियासतों को मिलाया गया साथियों। कितनी रियासतों? एक, एकीकरण के समय मत्स्य संघ में चार रियासतों को मिलाया गया। कौन कौन सी थी? देखो कल बात की थी हमने एबीसीडी, डेली क्लास देखते नहीं हो आप। अलवर, एक तो अलवर हो गई, एक हो गई भरतपुर। कौन सी रियासत हो गई? भरतपुर। और एक हो गई आपकी सी से करौली और डी से हो गई धौलपुर। चार रियासतों को मत्स्य संघ में शामिल किया गया। भरतपुर का लोहागढ़ जिसमें मेन केंद्र इसका रखा गया।
एजीजी जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस की सेवा को आवा के निकट 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन की को क्रांतिकारियों ने किस स्थान पर परास्त प्राप्त किया? परास्त किया, हराया, प्राप्त नहीं किया, है ना। जो पैट्रिक लॉरेंस था साथियों एजीजी राजस्थान का, राजस्थान का अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय एजीजी कौन था? एजीजी का पूरा नाम क्या होता है? एजेंट टू गवर्नर जनरल। ये कौन था? पैट्रिक लॉरेंस था, ध्यान रख लेना, है ना। हाँ, पैट्रिक लॉरेंस को अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्रांति क्रांतिकारियों ने किस स्थान पर हराया? तो इसको चेलावास के युद्ध में हराया था। किसके युद्ध में? चेलावास का युद्ध में। सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि सामाजिक और राजनीतिक चेतना के लिए स्वामी दयानंद राजस्थान की पहली यात्रा कब की? मई अठारह सौ छियासठ, जुलाई बहत्तर, जून अठारह सौ पैंसठ, सितंबर अठारह सौ उनहत्तर। सामाजिक और राजनीतिक चेतना के लिए स्वामी दयानंद ने राजस्थान की पहली यात्रा कब की थी? तो जून अठारह सौ पैंसठ में पहली यात्रा स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई। प्रसिद्ध एकी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? एकी आंदोलन के नेता कौन थे? गोविंद गिरी, मोतीलाल तेजावत, साधु सीताराम, केसरी सिंह बारठ। एकी आंदोलन का नेतृत्व किया था साथियों मोतीलाल तेजावत ने। किसने किया था? मोतीलाल जी तेजावत। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। बीकानेर प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लक्ष्मीदास स्वामी, मेघाराम वैद, भिक्षा लाल बोहरा या मुक्ता प्रसाद। बीकानेर प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? मेघाराम वैद। तो जो साथी बी बता रहे हैं मेघाराम, उन सब का क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। कोटा के किस शासक के काल में शिकार का चित्र कोटा शैली का प्रतीक बना? किस शासक के काल में शिकार करता हुआ शिकार का जो चित्र है वो कोटा शैली का एक प्रतीक बना था? माधो सिंह, राजा उमेद सिंह, राजा राम सिंह, महाराव भीम सिंह। तो राइट आंसर हो जाएगा राजा उमेद सिंह। किस शासक के काल में बना था भाई? उमेद सिंह जी के काल में। राजस्थानी संस्कृत में ओलंदी क्या है? राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या होती है रे? ओलंदी कहीं हुए जीवड़ा बताओ देखानी। विवाह का प्रकार, एक देसी खेल, नववधु के साथ जाने वाली लड़कियां या स्त्रियां, राजस्थानी लोकगीत। ओलंदी क्या होती है? नववधु के साथ में जाने वाली जो लड़कियां, नई नई जब शादी होती है तो उस वधु के साथ में, उस दुल्हन के साथ में कुछ लड़कियां भी जाती है जिन्हें ओलंदी बोला जाता है राजस्थान में। क्या बोला जाता है? ओलंदी।
पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्व बाकी प्रधान बोलियां है। पूर्वी राजस्थान के मध्य और पूर्व भाग की, गलत टाइपिंग कर रहे। पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्वी भाग की प्रधान बोलियां कौन सी है? मध्य और पूर्वी भाग की प्रधान बोलियां रागड़ी, ढूंढाड़ी, मेवाती या वागड़ी, कौन सी बोली है? हाँ, ढूंढाड़ी है। कौन सी है भाई? ढूंढाड़ी। जयपुर के आसपास, जयपुर दौसा में ये बोली जाती है। कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? इनमें से कौन सा युग्म है जो गलत है? देखो पाबूजी राठौड़, पाबूजी देखो जो लोक देवता है साथियों, ये पंचपीरू में शामिल है, ध्यान रख लेना। एक तो लोक देवता है, यहां से सवाल दो तीन पूछे जाएंगे, तो पाबूजी पंचपीरू में शामिल है, ये ध्यान रख लेना। पाबूजी का जन्म हुआ था कोल्लू में, कोल्लू मंड। कहां पर हुआ था भाई? कोल्लू मंड। ये कहां पर है? जोधपुर में है, ध्यान रख लेना। तो कोल्लू मंड जोधपुर में पाबूजी का क्या हुआ था? जोधपुर में यहाँ पर इनका जन्म हुआ था। तेजाजी का जन्म खरनाल में हुआ था, ये खरनाल नागौर से बीस तीस किलोमीटर दूरी पर है। हाँ, तो ये नागौर जिले में है, यहाँ तेजाजी का जन्म हुआ। मल्लीनाथ जी का गागरोन में हुआ था, ये गलत हो जाएगा भाई, ये क्या हो जाएगा अपना? गलत हो जाएगा। रामदेव जी का संबंध रामदेवरा में है, यानी रामदेव जी का मंदिर कहाँ पर है? रामदेवरा रुणेचा में है, तो ये भी राइट हो जाएगा। तो सी आंसर अपना क्या है? गलत है। अगला है कि अली बख्शी ख्याल राजस्थान के कौन से क्षेत्र में प्रचलित लोक नाट्य शैली है? करौली, चिड़ावा, अलवर या चित्तौड़? अली बख्शी ख्याल कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? तो कोई अली बख्शी ख्याल तो ये कई बार पूछा भी जाता है, है अलवर में है। कहां पर है? अलवर। ये आ चुका है कई बार परीक्षा में। राजस्थान में भोपू का मुख्य वाद्य यंत्र कौन से? भोपा, देखो भोपा आप देखते हैं, घूमते रहते हैं गांव में इधर उधर, ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तंदूरा, रावणहत्ता, अलगोजा या कमाईचा? भोपे बजाते हैं साथियों रावणहत्ता। कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? रावणहत्ता। जिला जिसमें प्रसिद्ध भरतरी मेला आयोजित होता है? जयपुर, भरतपुर, अलवर या दौसा? भरतरी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है जीवड़ा? भरतरी का राजा भरतरी का मेला लगता है साथियों अलवर में। कहाँ लगता है? अलवर। सी आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। निम्न को सुमेलित कीजिए, बताओ देखें।
अंगरखी, अंगरखी को क्या बोलते हैं? बुगतरी। अंगरखी का हो जाएगा बुगतरी, है ना, अंगरखी बुगतरी हो जाएगा। तारा भात की ओढ़नी होती है, तारा भात की ओढ़नी होती है और फलिया पगड़ी, फलिया पगड़ी। तो इस प्रकार से अपना क्या हो जाएगा? सुमेलित हो जाएगा। हाँ, अंगरखी, अंगरखी बुगतरी होती है, ताराबाद की ओढ़नी होती है और फलिया पगड़ी हो जाएगी। राजस्थान का राज सोनी परिवार आभूषण निर्माण की निम्न में से किस कला से संबंधित है? राज सोनी परिवार कुंदनकारी, मीनाकारी, पटवा या थेवा कला। तो राज सोनी परिवार ये थेवा कला के लिए प्रसिद्ध है। थेवा कला प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। डी आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। निम्न को सुमेलित कीजिए भाई, बहुत ही शानदार सवाल है आपके सामने, जल्दी से कमेंट करें जिसको भी आ रहा है। चौरासी खंभों की छतरी, हम छतरियां पढ़ चुके हैं, हैं? चौरासी खंभों की छतरी कहां पर है? बूंदी में है। चौरासी खंभों की छतरी कहां पर है? बूंदी में है। दौलत बाग, दौलत बाग इकट्ठे जीवड़ा, दौलत बाग अजमेर में है। कहाँ है? अजमेर में। लालगढ़ जग मंदिर उदयपुर में हो जाएगा और लालगढ़ हो जाएगा बीकानेर में। तो इस प्रकार से अपना क्या हो जाएगा? मिलान हो जाएगा। चौरासी खंभों की छतरी बूंदी, दौलत बाग अजमेर, लालगढ़ बीकानेर और जग मंदिर हो जाएगा उदयपुर में। देखो एक बार वापस देखो, चौरासी खंभों की छतरी कट है बूंदी में, ठीक है। दौलत बाग कहाँ हो जाएगा? अजमेर में हो जाएगा, यहां तक ठीक है बिल्कुल। और लालगढ़ कहाँ हो जाएगा? बीकानेर में। जग मंदिर हो जाएगा उदयपुर में, ठीक है, हाँ सेम ही है। चलो अगला सवाल देख लेते हैं। करौली जिले में स्थित प्रसिद्ध केला देवी मंदिर किस नदी के किनारे है? केला देवी का मंदिर करौली में है, किस नदी के किनारे है? चंबल, मासी, बाणगंगा या काली सील नदी? केला देवी मंदिर करौली में है भाई, जहां पर लांगुरिया गीत गाए जाते हैं। कौन से गीत गाए जाते हैं? लांगुरिया गीत गाए जाते हैं। और यहीं पर बोरा भगत की छतरी भी है। किसकी छतरी है? बोरा। कौन से भगत की है भाई? बोरा भगत की छतरी भी यहाँ पर स्थित है। हाँ, तो काली सील नदी हो जाएगी। कौन सी नदी? काली सील। डी आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अगली क्लास में।